हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल Sandeep Parmar Investment Pathshaala पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अभी हम बात करेंगे सबसे लेटेस्ट न्यूज़ wazirx के बारे में, क्योंकि जो wazirx के कौन ओनर हैं, Binance के जो ओनर हैं उनके द्वारा और निचल शेट्टी के द्वारा आपस में बहुत ही ज़्यादा बहस हो चुकी है, बहुत ही ज़्यादा हीट जनरेट हो चुकी है। अब इन्वेस्टर को ये समझ में नहीं आ रहा है कि उनका पैसा सेफ़ है। अगर हम अभी के ट्वीट्स की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा जो ट्वीट्स हैं और रिप्लाईज़ हैं वो ज़्यादा आ रहे हैं और इन्वेस्टर थोड़ा सा यहाँ पर घबराया हुआ है कि आखिर में क्या हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो निचल शेट्टी हैं उनके द्वारा ये कहा जा रहा है कि जो क्रिप्टो है यानी जो wazirx है उसे यहाँ पर Binance ऑन करती है और जो सीजे हैं उनका ये कहना है कि हम Binance को ऑन नहीं करते हैं। और जो निचल शेट्टी है उनका ये कहना है कि Binance के ऊपर जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं, जितनी भी फीस है वो सब Binance लेता है। और सीजे का मानना है और सीजे ये ट्वीट कर रहे हैं कि यहाँ पर हम किसी भी क्रिप्टो को लेकर यहाँ पर श्योर नहीं है और ना ही हमारा Binance से कोई लेना देना है। और अभी निचल शेट्टी ऐसे ऐसे ट्वीट्स पर रिप्लाई कर रहे हैं जैसे कि Binance charge all the fees of crypto related and crypto withdrawals, जिसकी उन्हें रिप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। तो करंट की बात करें तो सीजे और निचल शेट्टी के बीच में बहुत ही ज़्यादा गर्मा गर्मी हो गई है, माहौल बहुत ज़्यादा क्रिएट हो गया है, जिसकी वजह से इन्वेस्टर डर चुका है और बहुत सारे इन्वेस्टर्स ने अपना पैसा wazirx से Binance पर ट्रांसफ़र भी कर लिया है। और अगर हम अभी के ट्वीट्स की बात करें तो आदित्य सिंह जो कि बहुत बड़े, अ, क्रिप्टो के जाने माने यूट्यूबर चैनल है, उन्होंने क्वेश्चन किया है कि thanks for clearing this up Nischal, the biggest question now is already around with the wazirx token. wazirx का जो टोकन है वो किसके पास है, उसकी जो सेल की जो मनी है वो किसके पास जाती है, कौन इसका कंट्रोल करता है। तो यहाँ पर निचल शेट्टी रिप्लाई कर रहे हैं ऑल विद Binance। फ्रेंड्स, जैसे ही मार्केट में ये ट्वीट आता है कि if you have fund on wazirx you should transfer it on Binance, ये कि Binance के जो सीईओ है सीजे, उनका ये कहना है कि अगर आपके पास wazirx में अगर फंड है तो आप उसे Binance पे ट्रांसफ़र कर लें। और जैसे ही ये ट्वीट मार्केट में आता है उसके बाद इन्वेस्टरों के बीच में, यानी जो इन लोगों का wazirx पर पैसा है उनके बीच में खलबली मच चुकी है। और जो इन्वेस्टर हैं उनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि Binance and wazirx disagree over ownership two year after acquisition of announcement. जी हाँ दोस्तों, जब ये अनाउंसमेंट हो चुकी थी कि जो wazirx है उसे Binance ने यहाँ पर टेक ओवर कर लिया है, उसके बाद आज दो साल बाद ऐसा क्या हो गया कि यहाँ पर जो Binance के सीईओ सीजे वो ये कह रहे हैं कि हमारा wazirx से कोई लेना देना नहीं है। दो हज़ार उन्नीस में ये पोस्ट आती है कि जो wazirx है उसे Binance ने ऑन कर लिया है, लेकिन आज कुछ ऐसा होता है ईडी की रेड की जाती है, जिसमें कि Binance बिल्कुल क्लियर कह देता है कि हमारा wazirx से कोई लेना देना नहीं है। और निचिल शेट्टी ये कहते हैं कि यहाँ पर जो भी कुछ wazirx पे हो रहा है वो सब ऑन Binance करता है। तो अभी इतने बड़े दो सीईओ के बीच में जो झड़प हो रही है, जो हीट जनरेट हो चुकी है, उसकी वजह से जो इन्वेस्टर है वो परेशान हो रहा है और ये नहीं पता चल पा रहा है कि अब आने वाले समय में इन्वेस्टर क्या करने वाला है। और इन्वेस्टर कन्फ्यूजन में है और थोड़ा सा परेशान भी है कि आखिर में wazirx का जो एक्विजिशन है बाई जो Binance के द्वारा किया गया था, आज ट्विटर पे इन दो बड़े सीईओ के द्वारा इतना बड़ा क्लैश क्यों किया जा रहा है, क्योंकि निचल शेट्टी और सीजे के बीच में बहुत बड़ा क्लैश चल रहा है इस समय ट्विटर के ऊपर। अगर हम इस ट्वीट की बात करें जिसमें ये सीजे कह रहे हैं कि we can shut down the domain, it hurts the user, we do not have control of the trading system, यानी जो A W S login system है उसका हमारे पास कोई यहाँ पर राइट्स नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं है, ना ही सोर्स कोड डिप्लोमेंट कैपेबिलिटी किसी का भी हमारे पास यहाँ पर कंट्रोल नहीं है। लेकिन जैसे ही ये ट्वीट आता है उसके बाद निचिल शेट्टी यहाँ पर कमेंट करते हैं कि you we should shut down wazirx, prove you have a control, you have a root cause of A W S, you have access and you have all the control. ये सब जब आता है जब फाइटिंग हो रही है इन दो बड़े सी ई ओज़ के बीच में, वो भी इसका सबसे बड़ा कारण है। जैसे ही ईडी ने इन्वेस्टिगेट करना, करना स्टार्ट किया wazirx को, उसी के बाद ये दोनों इन्वेस्टर यानी ये दोनों सीईओ आपस में यहाँ पर लड़ते हुए दिख रहे हैं। तो दोस्तों अभी स्क्रीन पे आपकी एक प्रेस रिलीज़ है जो कि 5 अगस्त 2022 को ईडी के द्वारा यहाँ पर लॉन्च की गई है, यानी ईडी के द्वारा एक प्रेस रिलीज़ दी गई है जिसमें उन्होंने कहा है कि one of the director of mister Zanmai lab private limited, owner of the popular crypto currency exchange wazirx, यानी जैसे ही wazirx पर जो कि ईडी के द्वारा छापा मारा गया और करोड़ों के जो रुपए हैं उन्हें फ्रीज कर दिया गया, उसके बाद जैसे ही Binance के ओनर का नाम आता है वो तिलमिला जाते हैं और वो ट्वीट पे ट्वीट करना स्टार्ट कर देते हैं कि हमारा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन हम आपको इस प्रेस रिलीज़ के माध्यम से बिल्कुल क्लियर समझाना चाहते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि ईडी को यहाँ पर छापा मारना पड़ा। ईडी ने ये बताया गया है कि जो जानमाई लैब प्राइवेट लिमिटेड है जो कि क्रिप्टो एक्सचेंज wazirx को ऑन करती है, उसके द्वारा बहुत ही सारी ऐसी ट्रांजैक्शंस पाई गई जो कि Indian crypto exchange, crypto to crypto और इनर क्रिप्टो ट्रांजैक्शन है, जिन पे कि आईपी एड्रेस Binance के द्वारा वेरीफाई नहीं किया गया। बीच में आप सभी जानते हैं कि जितनी भी क्रिप्टो ट्रांजैक्शन थी, ये कहा गया था Binance के द्वारा अगर आप wazirx से Binance पे कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो वो क्रिप्टो जो ब्लॉकचेन है उसके ऊपर नहीं होगी। वैसे तो अगर आप कोई भी कॉइन कभी भी कहीं भी ट्रांसफ़र करते हैं तो उसके लिए एक फ़ीस ली जाती है, लेकिन आप wazirx से Binance पर ट्रांसफ़र करेंगे तो इसके ऊपर कोई फ़ीस नहीं ली जाएगी और इसका इनके पास कोई भी डाटा नहीं है, जो कि इंडियन एजेंसी से जब इनसे पूछा गया तो इनके पास इसका कोई डाटा नहीं है। wazirx की बात करें तो क्लाउड बेस्ड सॉफ्टवेयर है ए डब्ल्यू एस मुंबई। यहाँ के जितने भी ऑल एम्प्लॉई हैं वो घर से काम करते हैं और एक दो चेयर का को वर्किंग वर्क स्पेस है यहाँ पर, जो कि क्रिप्टो टू क्रिप्टो ट्रांजैक्शंस को कंट्रोल करता है। Binance की बात करें तो Binance का यहाँ पर कोई ऑफिस नहीं है और ईडी के द्वारा जो कि legal at the rate Binance dot com पर कई सारे ट्वीट्स किए गए, कई सारी मेल की गई, लेकिन उनका ना तो कोई ऑफिस है, ना ही उनकी तरफ से कोई रिप्लाई आता है। और अगर हम इस अपॉर्चुनिटीज़ की बात करें तो ईडी ने ये कहा है कि हम बहुत ऐसे समय से wazirx को हम ट्रैक कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो क्रिप्टो ट्रांजैक्शन है, जो सस्पेक्टेड ट्रांजैक्शंस हैं, उनकी जो कंपनीज हैं, किसके द्वारा, किस वॉलेट के द्वारा वो ट्रांजैक्शन की गई, उनकी जो केवाईसी डिटेल है और भी जो वॉलेट्स की डिटेल है, most of the transaction are not recorded in the blockchain also. जी हाँ दोस्तों, ये जो सबसे बड़ा मुद्दा है ये तब गरमाया जब ईडी ईडी ने ये पाया कि ऐसी ऐप जो कि फ्रॉड का काम कर रही है वो लोगों से फ्रॉड के पैसे को wazirx पे ट्रांसफ़र करती हैं, यानी wazirx के माध्यम से क्रिप्टो कॉइन खरीदती हैं और उसे चाइना ट्रांसफ़र कर देती हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर ईडी ने wazirx के ऊपर छापा मारा। और ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हुआ है, wazirx को बहुत ही समय पहले यानी जुलाई 2020 में ऑन रिकॉर्ड डिटेल भेजी गई थी, जिसमें ये कहा गया था कि जो बैंक अकाउंट फंड्स हैं वो क्रिप्टो एक्सचेंज का सबसे ज़्यादा उपयोग कर रहे हैं, यानी जो फ्रॉड्स हो रहे हैं उन्होंने wazirx को पहले ही बता दिया गया था। यानी अगर हम न्यूज़ की बात करें तो जुलाई 2020 को wazirx को ये बता दिया गया था कि जो बैंक अकाउंट के साथ फ्रॉड हो रहे हैं, यानी ऐसी frauded loan bank account app जिनके द्वारा सबसे ज़्यादा क्रिप्टो अगर ख़रीदा गया है तो wazirx पे ख़रीदा गया है और उसे चाइना ट्रांसफ़र किया गया है, जिसकी कोई फिजिकल एड्रेस वेरिफिकेशन नहीं की गई, ना ही उनके सोर्सेज का पता लगाया जा चक ना ही उनके सोर्सेज का पता लगाया कि ये फंड कहाँ से आ रहे हैं और उन्हें सीधा चाइना भेजा गया है। तो इन सभी कारणों की वजह से यहाँ पर wazirx के ऊपर ईडी ने रेड मारी और जैसे ही रेड की गई, निखिल शेट्टी और सीजी के बीच में ट्विटर पर एक बहस जारी हो गई कि हम हम नहीं wazirx को ऑन करते हैं, हम नहीं wazirx को ऑन करते हैं। निखिल शेट्टी कहते हैं कि wazirx Binance का है और Binance Binance कहता है कि wazirx से हमारा कोई लेना देना नहीं है। अब जो इन्वेस्टर है वो ये परेशान है क्योंकि सीजी ने ये तक कह दिया है कि हम यहाँ पर wazirx को बंद नहीं कर सकते क्योंकि जो यूज़र है वो परेशान होगा और अगर आपके पास wazirx पे फंड है तो आप उसे Binance पे ट्रांसफ़र कर लें। तो अब जितने भी इन्वेस्टर हैं उनके बीच में ये उलझन पैदा हो गई है कि वो क्या करें। लेकिन अभी तक इन सभी बातों से ये निकल के आ निकल कर आ रहा है कि अभी WazirX as a normal trading platform working कर रहा है, तो घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं है। अभी ऐसी कोई खास खबर नहीं निकल के आ रही है, ना ही ऐसा कोई अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि wazirx बंद हो सकता है इन फ्यूचर, लेकिन बिल्कुल ना घबराएं, अगर कुछ ऐसा होगा तो हम आपको अपडेट करते रहेंगे। अभी तक wazirx को बंद करने की कोई बात नहीं की जा रही है। wazirx नॉर्मल परफॉर्मिंग कर रहा है, यानी wazirx पर बाई सेल विड्रॉल और डिपॉजिट सब बिल्कुल नॉर्मल हो रहा है। तो बिल्कुल ना घबराएं, लेटेस्ट अपडेट के साथ हमारे साथ बने रहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thank you.